Hi everyone, welcome to my YouTube channel Siksha Diksha. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी वीडियो। आज की जो मेरी वीडियो है गाइज, वो जैसा कि मैं संधि आपको पढ़ा रही थी तो उसी के आगे ये स्वर संधि के कुछ जो दो लास्ट के पार्ट्स बचे थे उनको आज हम पूरा ख़त्म कर लेंगे। उसके बाद जो संधि होगी व्यंजन संधि और बाकी हम पढ़ लेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में। तो आज जो है हम यही पढ़ेंगे यण संधि और अयादि संधि। तो चलिए देख लेते हैं ये दोनों संधि के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हो डेफिनेशन लिखी हुई है और नीचे इसके एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, तो हमें डेफिनेशन से ही क्लियर हो जाएगा कि संधि ये किस तरीके से आएंगी। तो देखिए पहली चीज़ चलिए मैं बात कर लूँ, क्योंकि आपके आ, कुछ लोग बोल रहे हैं कि मैम हिंदी क्यों पढ़ा रहे हो, तो मैं हिंदी पढ़ा रही हूँ vdo के एग्ज़ाम के लिए। तो आपको पता होगा जो आपका vdo का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें हिंदी जो है आपका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और हिंदी एक ऐसा टॉपिक है जो आप जल्दी नहीं उठा के पढ़ते हो, यानी कि आप अपनी बाकी सब्जेक्ट्स तो पढ़ते हो लेकिन हिंदी पे ज़्यादा ध्यान नहीं देते हो, इसलिए जो हिंदी है वो वीक रह जाती है एंड इसी से हमारा सिलेक्शन रुक जाता है। तो मेन चीज़ ये है कि आपको हर सब्जेक्ट पे अपना फोकस रखना है और हर सब्जेक्ट को अच्छे से तैयार करना है। तो सबसे पहली बात गाइज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इसके साथ साथ अगर आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फॉलो कर लीजिए। और आप मुझे Facebook और Twitter पे भी फॉलो कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जल्दी से। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पहला जो है वो यण संधि, तो हम यण संधि के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए अगर हम बात करें तो यण संधि का जो फॉर्मूला होता है इको यड़च ही होता है, लेकिन फॉर्मूले से हमें यहाँ पे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि फॉर्मूला जो होता है देखिए जो आपका inter high school inter level होता है वहाँ आपको फॉर्मूला लर्न रखना पड़ता है, लेकिन हमें अभी सिर्फ समझना है कि ये यण संधि क्या होती है। तो देखिए अगर कभी भी स्वर किस तरह के स्वर आते हैं, देखिए ई, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ू बड़ा ऊ या फिर री, इसके बाद यदि कोई विजाती है, विजाती यानी कि जो इनसे अलग हो, ऐसा कोई स्वर आता है तो इनके स्थान पे क्रमशः, यानी कि ई के साथ अगर कोई ऐसा विजाती स्वर आया, यानी कि जैसे आ आया तो इसके स्थान पर या, ठीक है, और फिर वा, देखिए यहाँ पे वा आया, ऊ के साथ आ आया तो यहाँ वा आया तथा रा हो जाता है री के साथ जब आता है तो। तो यहाँ पे तो मैंने थोड़ा सा एग्जाम्पल में लिख दिया, ये आता है, इसके कई सारे एग्जाम्पल्स बन जाते हैं, वो मैंने यहाँ पे डिस्क्राइब कर दिए हैं अच्छे से। तो जब हम एग्जाम्पल देखेंगे तो हमें क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से ये डेफिनेशन क्या बोलना चाहती है। तो देखिए जैसे कि यहाँ पे आपका फॉर्मूला लिखा हुआ है कि ई प्लस आ, यानी कि छोटा ई प्लस छोटा आ मिलके क्या बन रहा है या। तो देखिए छोटा ई प्लस छोटा आ मिलके अगर बनता है या, तो हम कैसे किस तरीके से अपने एग्जाम्पल में लिखते हैं। देखिए यदि, यदि में आप देख सकते हो छोटी ई है और यहाँ पे क्या है आ मिल रहा है आपको, ठीक है, छोटा आ मिल रहा है। तो यदि प्लस अपि और हमारा मिलके क्या बनेगा या, तो यानी हमारा जो यहाँ पे निकल के आएगा संधि, वो होगी यद्यपि। आप जानते हो द्या का मतलब होता है ये, ठीक है। द्या को हम कहीं कहीं जैसे विद्यालय लिखा जाता है तो हम उसकी जगह द्या भी बना सकते हैं और इस तरीके से विद्यालय भी लिखा जा सकता है। तो इसमें देखिए ये या जो है ध्या में वो हिडन है, तो यानी यहाँ पे या का उच्चारण जो है वो आ रहा है, तो इसलिए ये हो गया यद्यपि, यानी कि यहाँ पर या हमारा आ रहा है इस जगह, तो ये हो गया हमारा यद्यपि, ठीक है। इसी तरीके हम देख लेते हैं जब स्टार्टिंग में छोटी ई हो और फिर जो है आपका यहाँ पे हो बड़ा आ। देखिए यहाँ पे इति है, इति में छोटी ई की मात्रा है और यहाँ पे है आपका बड़ा आ, तो इति और आदि मिलके बनेगा इत्यादि, इत्यादि, यानी कि देखिए या बनता है, ठीक है, या में आ की मात्रा लग जाएगी इत्यादि। अभी यहाँ पे हमारा सिर्फ नॉर्मल या था, ठीक है, तो आप डिफरेंस समझ सकते हो कि क्या है। देखिए अगर जब यहाँ बड़ा आ हुआ तो यहाँ पे हमें आ की मात्रा भी लगानी पड़ी। अब देख लेते हैं ई यानी कि छोटी ई प्लस छोटा ऊ मिल के यू बन रहा है, छोट या यहाँ पे छोटा यू की मात्रा। तो देखिए यहाँ पे छोटी ई और यहाँ आपका छोटा ऊ प्रति प्लस उपकार, तो ये मिल के क्या बन जाएगा, यू बन रहा है, यानी कि प्रत्युपकार, प्रत्युपकार। तो आप देख सकते हो, ठीक है, यू बन गया यहाँ पर। जिस तरीके जो फॉर्मूला होता है बिल्कुल हमें वैसे ही करना होता है। I hope आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा सब कुछ। अब देखिए प्रति, जैसे कि हमने लिखा है प्रति, तो यहाँ पे देखिए छोटी ई है और बड़ा ऊ है, तब क्या बन रहा है, या यहाँ पे बड़े ऊ की मात्रा लग रही है। तो देखिए छोटा ई प्रति में हमारा छोटा ई आया, फिर ऊष्म में हमें क्या मिला, बड़ा ऊ, तो ये मिल के क्या बन रहा है, या यहाँ पे बड़े ऊ की मात्रा यू, तो हमारा क्या हो जाएगा, प्रत्युष्म। तो यहाँ पे जो हमारा ये बनेगा यूष्म, देख सकते हैं ना आप, यहाँ पे बड़े ऊ की मात्रा आई है। अब देख लेते हैं, देखिए अगर कभी ऐसा कुछ मिले हमें जिसमें छोटा ऊ और छोटा आ हो, तो वो दोनों मिल करके आपस में क्या बन जाएंगे, वा। तो देखिए मनु प्लस अंतर, इसमें छोटा ऊ मिल रहा है और इस पे छोटा आ मिल रहा है, अंतर का छोटा आ, तो ये मिल के हमारा क्या हो जाएगा, मनवंतर, ठीक है, मनवंतर। अब देख सकते हैं जब छोटा ऊ हो और बड़ा आ हो तो क्या मिलता है हमें, वा, ठीक है, वा पे आके मात्रा यानी कि वा। तो इस तरीके का एग्जाम्पल कैसा होगा, देखिए सु, सु में छोटा ऊ की मात्रा और फिर आगत, आ में ये सॉरी ये बड़ा, ये आपका क्या है, बड़ा आ, तो ये सु और आगत मिलके क्या बन जाएगा, स्वागत। तो आप देख सकते हो यहाँ पे वा आ गया।
वा में बड़े आ की मात्रा, यहाँ पे सिंगल वा आया था, यहाँ पे वा में बड़े आ की मात्रा यानी कि वा। अब देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे छोटा ऊ और ए, छोटा ऊ और ए मिलके बना वे। तो देखिए यहाँ पे अनु, अनु में छोटा ऊ और एषण में भी हमें मिल रहा है ए, तो मिल के बनता है वे, तो क्या बन जाएगा अनु प्लस एषण अन्वेषण, अन्वेषण, अन्वेषण। अब देखिए री, री देख सकते हो आप, और आ, छोटा आ, री और आ मिल करके आपका क्या बन रहा है, देखिए यहाँ पे लिखा है र प्लस आ, यानी कि लगभग रा की मात्रा आ रही है, और इसी को आप त्र भी लिख सकते हो। तो देखिए जब भी आपको मिलेगा तो आपका कुल मिला के जो प्रोनाउंसिएशन आएगा, ये टोटल प्रोनाउंसिएशन की बात की जा रही है, वहाँ पे आपका त्र हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि ये देखिए पितृ प्लस आज्ञा, तो ये मिल के बन जाता है पित्राज्ञा। त्रा में जो है वो रा का लोप हो जाता है, इसलिए ये क्या बन जाता है हमारा, देखिए पित्राज्ञा, ठीक है। और इसी के साथ अगर यहाँ बड़ा आ हो तो भी जो ये है वो सेम ही रहेगा, तो इस वजह से मैंने बड़ा आ वाला नहीं लिखा है, क्योंकि दोनों कंडीशन में यहाँ पे त्रा ही आपको मिलेगा, ठीक है। तो I hope यहाँ तक कि ये जो यण संधि है ये आपको क्लियर हो गए होंगे। अब चलिए हम लोग देख लेते हैं अयादि संधि क्या होती है। तो बस पता है, देखिए आपको ये क्यों समझना होता है क्या संधि है, तो कभी-कभी क्या होगा आपके पास जैसे संधि आ जाएंगी, आपको इनका संधि विच्छेद करना होगा। इसके अलावा आपको ये भी बताना होता है कि ये कौन सी संधि का है। जैसे ये शब्द आ गया, मान लीजिए प्रत्युपकार आ गया, आपको बाई चांस इसकी संधि विच्छेद करने को आ गया, अगर नहीं आया तो हो सकता है आपसे ये भी पूछ ले प्रति प्लस उपकार ये कौन सी संधि का उदाहरण है, तो आप बता लोगे कि ये यण संधि का है, क्योंकि आपको पता है यण संधि में ऐसा ऐसा होता है। तो इस वजह से आपको अच्छे से लर्न करना होगा। अगर आपने कोई भी वीडियो इस संधि की मिस कर दी है तो आप बिल्कुल देख सकते हैं, एक मैंने अलग सी प्लेलिस्ट भी बना दी है जो कि हिंदी की है, वहाँ पे आपको सब कुछ जो भी संधि मैंने अभी तक पढ़ाई है वो मिल जाएगी। इसके अलावा आप वीडियो से भी सर्च कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं अयादि संधि। देखिए अयादि संधि में लिखा है यदि ए सॉरी यहाँ पे ए है, यदि ए ए ओ औ के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो ए का ऐ, ऐ का आए, ओ का औ और औ का आओ हो जाता है। ये है आपकी अयादि संधि, ठीक है। अयादि संधि का देख लेते हैं। देखिए ए प्लस आ, ए प्लस आ, छोटा आ यानी, तो अभी जैसे लिखा था ए और आ मिलके क्या हो जाएगा आपका आए। तो इसका एग्जाम्पल देख लीजिए। देखिए ने, ने में आपको ए मिल रहा है और ये अन, अन में आपका छोटा आ मिल रहा है, तो ये मिल के हो जाता है आए, यानी कि ने और अन मिल के हो जाएगा आपका आय यानी कि न या न, इसमें आपका आय का लोप हो रहा है, न या न, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ए प्लस छोटा आ, ए प्लस छोटा आ मिलके क्या बनाता है, आय। तो देखिए यहाँ पे ए ग में लिखा हुआ है, देखिए ग प्लस अक प्लस अक, आप देख सकते हो, तो ये हो जाएगा गायक, गे धन अक गायक, ठीक है। अब देख लेते हैं ओ और आ का, ठीक है। तो ओ और आ के लिए अगर हम देखें तो सॉरी यहाँ पे ग होगा, यहाँ मैंने एक मात्रा नहीं बनाई है, यहाँ पे ग होगा, ग धन अक ये हो जाएगा आपका, क्योंकि ए धन अ जो है वो आय हो रहा है, तो यहाँ पे ग धन अक होगा तब ये आपका गायक होगा, ठीक है। अब यहाँ देख लेते हैं ओ धन आ अगर, यानी कि ओ प्लस आ अगर हम करें तो क्या हो जाएगा, अव, ठीक है। ओ प्लस अ अव हो रहा है, तो यानी इसका हमारा क्या बनेगा, पो धन अन, तो ये अव का निर्माण हो रहा है, तो यानी ये हो जाएगा पो अन, तो प वन अव हो, अव आ रहा है ना यहाँ पे, तो ये हो जाएगा पवन। फिर से देखिए हम, मैं बता देती हूँ इसको, जब यहाँ पे मिल रहा है ओ प्लस छोटा, तो इन दोनों को मिला के बनता है अव। तो जैसे यहाँ पे देखिए पो में आपको ओ मिला और अन में मिला छोटा, तो ये मिल के बनता है अव, यानी कि पवन, ठीक है। अब ये देखें, इसको देखते हैं, ओ प्लस आ, ओ प्लस छोटा आ मिल के आपका बनाएगा आव। यहाँ पे देखिए यहाँ अव था, अंतर क्या आ रहा है, आप अंतर को ज़रूर, डिफरेंस को ज़रूर देखा करिए। यहाँ पे ओ था, यहाँ पे औ है, और आ दोनों जगह सेम है, लेकिन यहाँ पे अव था और यहाँ पे क्या हो गया, आओ। तो देखिए यहाँ हमने, हमने क्या लिया है, पौ प्लस अक, पौ, यानी कि ये औ के लिए हमने पौ लिया और अ जो है उसके लिए हमने लिया अक, तो प और अक मिलके आओ होता है, यानी कि पावक। आप देख सकते हो पाव में आओ आ रहा है, ठीक है, जैसे ये पवन में अव आ रहा था, गायक में आय आ रहा है यहाँ पे। तो इस तरीके से आपको शब्द करने होते हैं। अब ये हम लोग लास्ट वाला देख लेते हैं। इसमें देखिए लिखा है अ, अगर अ के साथ ई आता है तो भी हमारा आओ हो जाता है, यानी कि अ के साथ छोटी ई आए तो भी हमारा क्या हो जाता है, आओ। तो देखिए नौ प्लस इक, तो ये हमारा आओ हो जाएगा, यानी कि नाविक, ठीक है, नाविक। यहाँ पे भी आपको आओ मिल रहा है, ओ प्लस इक नाविक, ठीक। तो ये हो गई हमारी अयादि संधि। तो I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा गाइस, और मैंने आपको बाय एग्जांपल समझाने की कोशिश की है। जो हमारे स्वर संधि है वो आज पूरी की पूरी एंड हो गई है। इसके बाद जो बाकी की बची संधि है, जैसे आपकी व्यंजन संधि, तो ये सारी चीज़ हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। और मैं सारी की सारी चीज़ें आपको बाय एग्जांपल क्लियर करती चल रही हूँ। हाँ, वीडियो थोड़ी सी लॉन्ग हो रही है, पार्ट्स थोड़े से ज़्यादा बन रहे हैं, लेकिन इससे ये हो रहा है कि आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। संधि अगर आप वीडियो देखोगे तो आपको फिर दोबारा से बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका ऑलरेडी वीडियो में मैं सारी चीज़ कवर करा दे रही हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा मैटर ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आपके लिए इसीलिए मैं इतनी डिटेल में ये वीडियो बना रही हूँ ताकि आप लोगों को हिंदी जो है वो अच्छे से क्लियर हो जाए और आपका जो वीडियो का एग्ज़ाम है वो भी आपका क्लियर हो जाए। तो इसी विश के साथ ये वीडियो हम अपनी यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो मैं जल्दी से लाऊंगी आप लोगों के लिए। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो को लाइक करना ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि बहुत मैंने देखा है बहुत लोग पसंद आती है पर वो लाइक नहीं करते, तो बिल्कुल लाइक करके जाइएगा और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए siksha diksha के साथ।